बॉलीवुड की सात ब्लॉकबस्टर फिल्में होने जा रही है OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज, जिसमें एक फिल्म आलिया भट्ट की sadak 2 भी है। sadak 2 ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने के लिए पूरी तरह से तैयार है और 2020 की मोस्ट अवेटेड फिल्मों में से एक है, जिसमें आलिया भट्ट, आदित्य रॉय कपूर, संजय दत्त और pooja bhatt स्क्रीन शेयर करते नजर आने वाले हैं। साथ ही फिल्म में आलिया और पूजा के पिता और फिल्म मेकर mahesh bhatt भी अपना बतौर डायरेक्टर कुल 21 साल बाद वापसी करने जा रहे हैं। ऐसे में लाइव इवेंट के दौरान डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फिल्म की रिलीज की ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर एक्ट्रेस ने फिल्म के पोस्टर से भी पर्दा उठाया। बता दें कि पोस्टर में किसी भी स्टार की झलक नजर नहीं आई, लेकिन उसमें Kailash Parvat का नज़ारा देखा गया है और एक खाली सड़क। अब पोस्टर में Kailash Parvat की क्या भूमिका है, इसको लेकर आलिया ने खुलासा किया है। दरअसल आलिया कहती है, ये फिल्म सच्चे अर्थों में एक घर वापसी की तरह है। ये पहली फिल्म की कंटिन्यूएशन है। वहीं Kailash Parvat के बारे में कहती हैं, Kailash Parvat पर देवताओं और ऋषियों के पैरों के निशान हैं। यहाँ देवी देवताओं का निवास है, भगवान शिव। क्या हमें उस पवित्र स्थान में कुछ और या एक्टर्स की ज़रूरत है? समय की शुरुआत से मानवता ने कैलाश में अपना आश्रय पाया है। ये वो स्थान है जहाँ सभी खोज खत्म होती है। sadak 2 एक प्यार की राह है। आलिया का कहना है कि हर इंसान की तलाश Kailash Parvat पर खत्म होती है, जो एक पवित्र स्थान है। बता दें कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर आलिया के अलावा एक्टर अजय देवगन, अक्षय कुमार, अभिषेक बच्चन जैसे बड़े स्टार्स की भी फिल्में रिलीज होने वाली है। वैसे sadak 2 के पोस्टर रिलीज के बाद सोशल मीडिया पर फैंस mahesh bhatt और आलिया को काफ़ी ट्रोल कर रहे हैं और इनकी फिल्म को बॉयकॉट करने की भी मांग कर रहे हैं। वेल, आपकी क्या है राय sadak 2 को लेकर? आप कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं आलिया भट्ट की इस फिल्म को देखने के लिए? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और हमारे चैनल bollypeeps को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।